दोस्तों जैसा कि आपको 1UI 4.0 का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है साथ में Android 12 का अपडेट दोस्तों उसमें यहां पर हम आपको तीन मेजर चेंजेस बता रहे हैं जो आपको देखने को मिलेंगे अपडेट के बाद तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप इंटरफेस देखने को मिलता है और यहां पर 4.0 यानि कि 1UI 4.0 के साथ डिवाइस स्केर का कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है और बाकी यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पर आपको बहुत सारे फीचर्स वगेरा देखने को मिल जाते हैं और यह जो है re-design किया गया है दोस्तों इसके अलावा दोस्तों आपको और भी यहाँ पर feature वगेरा मिल जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यह कुछ changes आपको देखने को मिलता है दोस्तों device scan के अंदर दोस्तों next update की बात करें files के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं my files के अंदर यहाँ पर update आपको देखने को मिलता है कुछ इस तरीके का user interface 4.0 के साथ मिलेगा और 3.0 के साथ कुछ इस तरीके का आपको user interface देखने को मिलता है बाकि यहाँ पर जो icons वगेरा है उसे और ज़्यादा customize किया गया है दोस्तों और यहाँ पर आपको additional features वगेरा देखने को मिल जाते हैं जो कि यह आपको 1UI 4.0 के साथ update देखने को मिल जाएगा तो बात करें दोस्तों next feature की तो यह आपको मिलता है notification panel के अंदर यहाँ पर आप left side में देख सकते हैं आपको 4.0 का notification panel देखने को मिलता है और left side में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं brightness वाला जो option है यहाँ पर थोड़ा redesign किया गया है तो यह कुछ आपको update देखने को मिल जाता है दोस्तों जो कि आपको 1UI 4.0 के साथ देखने को मिलेगा तो थोड़ा बहुत यहाँ पर changes हुएं दोस्तों notification panel के अंदर तो उमीद करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपके लिए काफी हल पूल रहेगा ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जी वीडियो को लाइक कर लिजे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई